प्लीसरी बार उस हरामजादे दामोदर ने हमारा माल लूटा है एक तो वो तड़ी पार है उपसे इसी शहर में रहता है और उपसे लूट मार करता है इसी से उसकी हिम्मत का अंदाज अलगा लिजे हिरा सेथ मेरा ख्याल है उससे हाथ मिलाने में ही भलाई है अपने दुश्मनों से हाथ नहीं मिलाता उनके हाथ काट लेता हूँ दामोदर के हाथों में बहुत दंभ हिरा सेथ पलक जपकते ही गला काट देता है दुश्मन की ज्यादा थारीफ की तो जबान काट कर रख दूँगा ये दामोदर मेरे लिए सरदर्द बनकर रह गया है और तुम जानते मुझे सरदर्द जरा भी बसन नहीं शिवा नाम की एक गोली है हिरा सेथ जो आपके इस सरदर्द को दूर कर सकती है कौन शिवा एक पेशावर कातिल जुर्म की इस दुनिया में आजकल उसका नाम बड़ी इद्ज़त से लिया जाता है ठीक है शिवा की चाकू पर सहरामजादे दामोदर का नाम लिखवा दो आज अबी अच्छा अब उनके नाम का सुपारी निकाले लाए ए शकूरा यह साला बंबाई शहर में ऐसा कौन सा शाना पैदा हो गया अरे जो आप उनके नाम का सुपारी ले सकता है अरे साला आप उन तो वो है कि जिन्दा तो जिन्दा साला मरे हुए को भी मारता है हुए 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 इस खिलोने के साथ मैं बच्पन से खेलता आया हूँ अब यह मेरा दोस्ट बन चुका है मेरा साथी मेरे साथ गद्दारी नहीं करेगा यकीन नहीं आता तो एक बार फिर से कोशिश करके देख कामोदर मेरे चाकू ने तेरे खून को चकनी की कीमत ले लिए लेकिन जर्म के इस बेवसूल दुनिया में मेरी भी कुछ असूल है मैं अपने शिकार को कभी सोते वे नहीं मारता जगा कर मारता हूँ ताकि मरते वक्त उसे शिकायत न रहे कि मैंने उसे अपनी सिल्गी बचाने का मौका नहीं दिया अब अन्बात खुश वह भीड़ो पहला ताइम किस apology order की आखो में आखे डाल कर बात करने की हिम्मत की है पहला ताइम किसी ने दामोदर का फेका हुआ चाकु पकडा है पहला ताम किसने दामोदर के अड़े पर आकर उसको ठंकी ती है दुनिया का हर काम एक नएक दिन इनसान के साथ पहला टाइम ही होता है दा मुदर जनम का पता नौ मेने पहले चल जाता है मगर मरने का पता नौ सेकंड पहले भी नहीं चलता इसलिए मैं मरने वाले को नौ गंडे की मौलत देता हूँ ताकि वो अपने क्रिया करम का समान अपने हाथों से खरीच सके चलता हूँ ये चाकू में तेरे कंदे के बजाए तेरे सीने में भी उतार सकता था मगर मैं बगाएर कीमत किसी का खून बहाना नहीं चाहता नौ गंटे बाद मुलाकात होगी अरे साला अप उनको मारेगा तब न जब खुद नौ घंटे तक जियेगा ये-जन क्यां болो लुक तक अर सकता है ये-जन, रए-जन, scandख़ँ सकता है राए ये-जन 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 झालोयो तांग, को करत दो हैं, vịन न det अ मिलोगा भी फ़ते हैं। आप पिर नाफ गूम एफटINGS खभादाई! हराम जादा अप उनको मारने की धंकी देखर आया था अप उन तेरी अर्थी का सामान खरीद कर लाया है तू मर तो गया है लेकिन आप उन फिर भी तेरे को मारे का क्योंकि आप उन वो है जो जिन्दा तो सिन्दा मरे हो को भी मारता है करिया करम का सामान कोई भी खरीद कर लाये दा मुदर मगर काम उसके आता है जिसका वक्त आया सिवाभाई यह हमारे हीरा सेट यानि डायमंड जिनकी चमक से गुनाहों की दुनिया रोशन है और हीरा सेथ यह है शिवा यानि मौत का सौधागर भई वा तुम्हारे जैसे आदमी का स्वागत तो फूलों के हार से होना चाहिए शिवा भाई तुमने दामोदर को मार के मेरा जीवन खुश कर दिया तुम्हारी वज़े से मेरा करोन का फाइदा हुआ है वरना उसमें तो मेरा जीना हराम कर दिया था तील बार मेरा माल ऐसे उठाकर ले गया जैसे उसका बाप का माल हो तुम्हारा काम हो गया हाँ मेरा काम तो हो गया फिर तुम यहां क्यों आयो शिवा मैं चाहता हूँ कि तुम सिर्फ मेरे लिए ही काम करो शिवा आजाद शेरे, कोई पालतू कुट्ता नहीं, जिसके गले में तुम जंजीर डाल सको अरे तुम मैं कहा तुमारे गले में जंजीर डाल रहा हूँ तुम आजाद शेरो, आजाद ही रहो, पर कभी कभी हमारे लिए भी शिकार कर लिया करो बदले में तुम्हें जितना माल चाहिए वो मैं तुम्हें दूँगा हीरा सेट मेरी एक बात दिलो दिमाग में बठा लो शिवा कोई ऐसे आदमी को मारने की सुपारी नहीं लेगा जो नर्दोश हो या जिसके आगे पीछे कोई रोने वाला हो समझ गया है? समझ गया है? अरे एक मिनट शिवा आओ जल्दी आओ, एक मिनट एक मिनट मेरी तरफ से यह छोटा सा नजराना तुम सिरफ वही पैसे देना हीरा सेट जो सुपारी लेते बगते हो अरे एक बात मेरी समझ में नहीं आई शिवा कि तुम इतना रुपया कमाते हो फिर भी इन भंदीजर हालात में रहते हो क्यों मैं रुपयों का क्या करता हूँ यह जानना तुम्हारे लिए ज़रूरी नहीं भाई तुम कौन हो तुम्हारा नाम क्या है मैं जानना नहीं चाता सिर्फ इतना बदा दो बरसों से सनात आश्रम में तुम ये गुप्तान क्यों करते हो ताके फिर कोई अनात उस रहा करागीर न बने जिसका मैं मुसाफिर हूँ काव तुम्हारा राजा अरे यार शादी के दिन तो दुले राजा की बाशाहत होती हैं तो पर हैं तेंक्यू सार तेंक्यू सार तेंक्यू सार तो ये 20 रुपे रख ले एश कर अब तो तेरी सालिया चांदी की थाली में चांदी के चम मच्छे तो ये चम चम खिलाएंगी लिफ्ट आगे लिफ्ट आगे चलो चलो जल्दी चलो फूल हो जागी अरे आप आँ क्यों खड़े एक आदमी के लिए जगा है आइए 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 ओकी बाइबाई लग्टा आपकी नहीं नहीं इशादी हुई है नर्वस लग रहे हो तान खाएंगे जी नहीं पलंग तोड है एक्स्क्यूज मी डूले राजा आप कौन से माले पर जा रहे हैं नवा माला रूम नंबर 917 जीजा जी आईए ना अंदर आईए आता हूँ आता हूँ आता हूँ आईए आईए पैठिये जीजा जी एक बात बताएए आपको सबसे जादा कौन से चीज पसंद है तुम मेरा मतलब है आपको खाने में कौन से चीज पसंद है खाने के मामले में मुझे सब कुछ पसंद है हम दूले राजा के दोस्त हैं कोई दोस्त अंदर नहीं आएगा हम लोग दूले राजा की खातरदारी खुद कर लेंगे जब तक हमारा दोस्त नहीं कहाएगा, हम हर्गीज नहीं जाएंगे जीजा जी कहते हैं, वो खाना खा रहा है, आप लोग बाद में आएए शादी होते ही दोस्तों को भूल गया, चलो याँ देखिये, मैं तो बड़ा हलका फुलका खाने वालों मेंसे हूँ तभी तो आप इतने हलके फुलके हैं अच्छा, खाएंगे नहीं तो अच्छा काम कैसे करेंगे देखिये, मैं बड़ा सीरिस किसम का आदमी हूँ, मुझे ऐसे लुच्चे मजाग बिलकुल पसंद नहीं है अच्छा, तो फिर आप ये थाबत कर दीजिये, कि नहीं आपको लुच्चे मजाग पसंद है और नहीं आप लुच्चे है हाई अरे मैं तो आपकी मर्दानगी का लोहा मान दूंगी, अगर आप ये सारा खाना खा ले तो हाँ तो ठीक है, आज मैं कुछ हलका फुलका खाई लेता हूँ बाह, मता आ गया, और कुछ बचा है किया है अब खाने का नहीं पचाने का वक्त है जाई अंदर, हमारी सहली आपका इंतजार कर रही है नहीं, मैं तो यहां सोफे पर ही सो जाओंगा क्या, देखिए हमने खिला पिलाकर आपको यहां सोने के लिए तयार नहीं किया है चले उठे, जाई अंदर नहीं जी उठे ना, आज मैं बहुत बिमारू, मुझे भुका जाओ, अब क्या तो अब क्या शर्माने का नाटक कर रहे हो, अगर मेरे पेट में तुम्हारा एक महने का बच्चा नहीं होता, तो ये शादी हमारी हर्गिस नहीं होती, और ये दिन कभी नहीं आता, मुंडी क्या हिला रहे हो, तुम्ही तो कहते थे सुहाग रात तो सभी मनाते हैं, हम सुहाग दिन मनाएंगे, वैसे भी सुहाग रात तो तुम मनाई चुके हो, अब तुम मेरा घुंगड उठाते हो या मैं तुमारी पगड़ी उचा लूँ, जाता ये एक दूँ, जाता चला, वैसे क्यों मार रहे हैं? लगता शिवा घरपद नहीं है, अगर होता, तो कबूतर को दाना खिला रहा होता, कबूतर जा, जा, अरे बापरे, कबूतर जा, तो सलीम सहाब, आज आप फिर पिट कर आ गए, कौन, कौन कह रहा है, कौन पिट कर आ रहा है, तेरी ये चाल बता रही है, और गवाई दे रहा है तेरा ये थोबड़ा, ये, ये वो क्या कि मैं दोड़ पे सडख रहा था, ने, ने, मेरा मतलब मैं सलक पर दोड़ रहा था, और अचानक मेरा पैर फिसल गया, सलीम, कितनी बार कहा है, तुझे ये सब छोड़ दे, अरे तुझे अब पैसे चीने एक बार बोल कर तु देख, पैसे में तोल कर रख दूँगा, जब तेरे दोस्त कमाता है, तो खाने बेने की चिंता क्यों करता है, शिवा, मैं खुद मार खा कर रोटी खाता हूं, किसी को मार कर रोटी नहीं खा सकता, ये सच है कि हम दोनों का बच्पन एक साथ एक ही छट के नीचे गुजरा है, हमारा घर एक है शिवा, लेकिन रास्त ये रास्ते पर चल सकता हूं, और ना तू मेरे रास्ते पर चल सकता है, तर Macht मसल्य और मुसीबत का चुटकारा चाकू की धार पर नहीं लिखाएगा बस बस अब तू अपना बाशन बंद कर तू अपने ढंग से जिन्दगी जी और मुझे अपने ढंग से जीने दे जो बात मेरे भेजे में गुज़ गई उससे निकालना बहुत मुश्किल है अब तु जा मुझे परेशान मत कर तो चल आज मैं तेरी सारी परेशानिया दूर कर देता हूं सलीम तु मुझे बोर मत कर तू निकले या से तू चलना मेरे साथ अरे कहां चलूँ वहां? जहां ज़मीन पर जननत नजराएगी वहा तरू अहां ये तुमुझे का ले आए सलीम जन्नत में अरे भाल में गई तरी जन्नत मैं वापस जा रहा हूं अरे अरे दूला ना सही बराती तो बनके चल मेरे साथ वहां अदाब अरे मौसीफ सलाम सलाम अरे शिवा खड़ा क्या है बैट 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 अरे अपना ही गर है ये कौन है मेरा दोस्त है शिवा लगता है पहली बार आया है आम उसी इसले मेरे दोस्त के लिए ऐसे फुल का इंतिसाम कर दें जिसकी खुश्बू से ये रोज या आने पर मजबूर हो जाए हाँ हाँ क्यों नहीं क्यों नहीं अभीलो लड़कयों तो कुछ भी कर ले ए तोने तू इदर कहें को आया चल फूड या से जब यह लड़की दंदा नहीं करना चाहती तो क्यों जबर्दस्ती करते हो चल चल बहुत हो गया खामो खामारा जाएगा इदर से जिन्दे वापस नहीं जापाएगा मौती जब मेरे दोस्त ने कह दिया कि यह लड़की दंदा नहीं करेगी तो समझ लो यह कल्योग के बादशा का फर्मान है और यह फर्मान न तुम बदल सकती हो न तुमारे वो घिसे पिटे चमचे अभी बताती हूँ बताओ पकिया पठान उद्र जो हीरो है उसके हाथ पार तोड़ को फेख दो ओए कॉलबे अरे शीवा भाई आप यहाँ रुकम कर दिया होता पठान यह धंदा बन करना है तुझे कोई गलती होगी शीवा भाई यह लड़की धंदा नहीं करना चाहती तो ईससे कोई मजबूर नहीं कर सकता समझाए चलो बढ़ो यहां से. चलो चलो अगर तुम्हे यहां से जाना तुछा सकती हो तुम्हे को hoi को रोकेगा नहीं अगर मैं बाहर गई तो मेरा मामा मुझे फिर बेज़ डालेगा मुझे अपने घर ले चलो, मैं जी जान से तुम्हारी सेवा करूँगी तुमने मेरे घर की छट नहीं देखी मेरे घर की छट से पानी नहीं, खून बैता है खून तुम बे फिकर हो कर या रहो कोई तुम्हारी तर वाँख उठा कर नहीं देखेगा सारा प्रोग्राम चौपट ए सुन कौन है ये मर्द बच्चा जो एक ही बार में घाल करके चला गया मेरा दोस्त है शिवा वैसे क्या इरादा है प्यार करने का इरादा है प्यार और वो भी उस पत्थर दिल से वो प्यार का मतलब नहीं समझता अरे उसे मतलब ही समझा दूगी और प्यार करना भी सिखा दूगी बस तुझे मेरी मदद करनी होगी जरूर पत्थर को पिखलता हुआ कौन नहीं देखना चाता सेट जी आप बिल्कुल फिकर मत कीजिए आप बिल्कुल ठीक हैं अरे डॉक्टर साब बराबर देखे कई सेट जी को दिल का दोरा तो नहीं पढ़ने वाला जी नहीं कोई कैंसर वेंसर जैसी खतरनाक बिमारी तो नहीं आप सेट जी को जिंदा देखना चाहते हैं या जीते जी उन्हें मार देना चाहते हैं अरे मैं तो सेड़ जी का सबसे वफदार और जिम्मेदार नौकर हूँ मैं तो भगवान से हमेशा यही प्रात्ना करता रहता हूँ कि हम सब नौकरों की उमर भी सेड़ जी को लग जाए मगर एक बात समझ में नहीं आ थी कि आज के दिन ही सेड़ जी की तवियत को क्या हो जाता है आज का दिन वो मनुस्ति नहीरा जिस दिन हमारे बेटे को हम से छीन दिया गया था जिन्दगी में कुछ दिन ऐसे होते हैं जब इनसान अपने ज़स्मात पर काबू नहीं रख सकता सेड़ जी अंदर ही अंदर गुपते रहते हैं और यही वजा है कि अपने दुख पर काबू पाने की कोशिश में इनका बीपी हाई हो जाता है आज इनका बीपी मैं नीचे लाऊंगी वो कैसे बेटी? बहले मैं इनकी बेटी हूँ मगर आपकी बेटे का गम मैंने हमेशा आपके साथ बाटा है ना? बस अब हम दोनों का सहरा एक तू ही तो है बेटी तो पर चलिए मेरे साथ आज मैं आप लोगों को घुमाऊंगी, फिराऊंगी, आपका दिल बहलाऊंगी उसके बाद हम मंदिर चाहेंगे और आपके बेटे की वापसी की प्रातना करेंगे चलिए एक मिनट सेड़ जी जरा इस चेक पर साइन तो कर दीजिए सेड़ जी आप तो भगवान के मंदिर में जा रहे हैं और एक दिन मुझे भी भगवान के गार जाना है इमान पर दाग लगया तो भगवान मुझे कभी माफ नहीं करेगा अच्छा बाबा, ये लो और हमें जाने दो आओ परवती मंदिर जाने से 20 साल बाद मुर्दा बेटा जिन्दा नहीं हो जाएगा सेड़ जी आरे यार विक्की, मियर ने तो और भूग बढ़ा दी, खाना कब आएगा? अभी आ जाएगा यार एख, कम यार येस सर अवे सर के बच्चे एडियेट, अभी तक तु अमारा ओडर क्यो नहीं लाएगा? अभी लाएगा सर दो दो गंटे लगेंगे क्या एक एक चीज लाने में बास्टर्ड बेखे, आपको इस तरह मुझे गाली देने का कोई हक नहीं पहुँचता है दो टके का आदमी हमसे जबन लाता है मेरी गल्फवेंट पे गरता है मैनेजर क्या बात है सर काल दा मैनेजर मैं अभी और इसी वक्स उससे बात करना चाहता हूँ क्या लगा रखा ये? कैसा होटल है? जाने दीजे सर बेचार कली तो नौकरी पर लगा है हम आखा क्यों आप बात बढ़ा रहे है शडब काल दे मैनेजर तुमने गरीब कुगाली दी उसे चांटा हमारा सिरफ इस लिए कि ये इस होटल का मामुली सा वेटर है तुमारे कुछ नहीं बिगार सकता माफी मांगो इससे नहीं मांगूँगा तु क्या बिगाड़ेगा हमारा अगर तु चाहता के तेरे घरबाले तेरा ये चहरा पहचान ले तुमाफी मांग अबे ओ गंदी नाली के कीड़े की झांग की झांग आपने कैसे वेटर रखे जो हमसे जबान लड़ाते हैं और उनके साथ ही हम पर हाथ उठाते हैं सर मैंने कुछ नहीं किया सर इनी लोगों ने खाम खाब शाड़ आप या फाइड और फाइड गेड आउट ये नोकरी से नहीं निकाला जागा हीरा सेट कलती इसके नहीं इन लोगों की है शिवा बात को क्यों बढ़ा रहे हैं आखिर ये तुम्हारा कौन लगता है ये बड़े तेड़े मेड़े रिष्टे हीरा सेट तुम्हारी समझ में नहीं आएंगे इन बच्चों से क्या दो कि इससे माफी मांग ले वरना ये अच्चा को सरफ स्लाइस पर मखन लगाने के लिए नहीं किसी और भी काम आ सकता है बच्चे तेरी भलाई इसी में है कि तू इससे माफी मांग ले ये आप कह रहें अंकल आप अच्छी तरह से जानते हैं मैं किसका बेटा हूँ जानता हूँ बच्चे लेकिन तू नहीं जानता कि ये सारे शायर का बाप है चल माफी मांग लेगा मैं नहीं मांगता मांग लेगा मुझे माफ कर दीजिए सर आज आपकी वजह से मेरे नौकरी पच गई लेकिन मैं आपका शुक्रियादा नहीं करूँगा लेकिन किसी देवता से कम नहीं मैं किसी को सारक पर पड़ा मिला था उसने मुझे बाबा के हवाले कर दिया बाबा ने मुझे पालपोस के बढ़ा किया मेरे अपने माबाब कौन है कहां है मुझे कुछ भी पता नहीं मुझे तो यह भी पता नहीं कि मैं उसे बिचल गया था या उन्होंने मुझे छोड़ दिया था बहुत ही खुशनसीब हो दोस्त कि तुमारे सर पर किसी फरिष्टे का हाथ है वरना मावाव से बिचलने के बाद तो अक्सर शैतानों से मलाकात होती है ये खुबसूरत शेहर देख रहे हो बहुती बजसूरत लोग बसते हैं इसमें बहुती जालम और बेदर्द बच्चों से उनकी मासुमियद छीन लेते हैं किरों को ठोकर मार मार कर और गिराते हैं और कभी-कभी तो अंधेरों की इतनी गहरी खाई में गिरा देते हैं कि आदमी बिल्कुल तनहा हो जाता है, बिल्कुल अकेला, एक जजीरे की तरह. कौन हो तुम? मुझे बचा लीजी हुजूर, मेरे पीछे तीन गोंडे पड़े हुए है, मेरे इज़त लोटना चाहते हैं वो, बचा लीजीए. अच्छा, मैं देखता हूँ. नहीं, महरबानी करके दर्वाजा मत खोलिए, बहुत ख़तरनाक लोग हैं वो. ओई दर्वाजा कोलो, ओई कोची, तुम क्या समझती, घर में घुचके तुम या रुको में देखकर आता हूँ. आपको मेरी कसम. ओई कोड़ी है, तु तो मैनो बड़ी बसंद आगी है, तैन्नो तो मैं पंजाब लेकर ही जावांगा, जो रब दे. ओई सर्दार्द, तीला तर मी माजी बाई को बनवीन, तीला पाउं तर माजा जीव पोपड हाए, कासा मिठू मिठू बोला लाग राए. ओई चोड़ो, चोड़ो, कांजीर के बच्चा काय कुछ अग्रा करती है, ओई सर्दार जी, ना तुमको मिलेगी, ओई मलादी, ना तुमको मिलेगी, गूगुलिस्तान, गूलफाम, गूलगुल तो आम काबूल लेकर जाकर अपनी बेगम बनाएगी, वह, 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 और कोई गालना है बाबाजी साड़ी को, कौन है वह बुर्खे वाली है, कौन है वह लड़की, नहीं मालूम, कौन है वह लड़की, तु खुदी जाके देख लेना, सरीम, सरीम, ए लड़की, तुम, और कौन हो सकता है यार, बाहर निकलो, नहीं निकलती, मैं कहता हूँ बाहर निकलो, अरे, ऐ, साला, अच्छा तरीका है बाहर निकालने का, अरे, तुम मेरे बीचे क्यों बढ़ी हो, क्या करूं, साला, अपना दिल ला गया है तेरे पे, लेकिन तु इ सलीम, अरे, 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 सलीम, देख, मुझे यह मज़ाग पसंद नहीं है, मेरी बात तो सुन, सुन, यार, अरे, मौका मिला है दिल लगाने का, लगा लेना, पूरी रात पड़ी है, सलीम सुभा से पहले ना दर्वाजा खुद खोलेगा, ना किसी को खोलने देगा, ए कहा फच गया, क्या करो, क्या करो, क्या करते है, एक रोति हुई लप करताना भी लहाता है, तैको, आज थे के ये काम किया मेरी नीना, ठीक है, मैं सिखाती हूँ, एग लास पानी लेकरा, लाना, का लगा पिला मुझे अब जेब से रुमाल निकल पे आसू पोच अब मेरा हाथ पकड़ पकड़ और कुछ अपने गले से लगा ले गले से लगा ले ना साना अरे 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 क्या हुआ क्या हुआ यह तुम हस क्यो रही हो तुम चीखे क्यों दी चुहे कुछा कुसी नहीं डंडे से मारा जाता है चुआ कहा है चुआ अरे चुआ तुम हसते हो तो बहुत अच्छे लगते हो अब सोजाओ चाने से पहले एक बात कहना चाहूंगा अपनी महबबत को और मानों के कफन में लपेट कर यहीं दफन कर दो परना पच्छतावे के अलावा तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा राक के डेर में आग नहीं लगा करती पारो भूल जाओ भूल जाओ मुझे आज के बाद में तुम्हारा पीछा कभी नहीं करूँगी पाध्षा तुम बरसों पहले अचानक कहा गयब हो गए थे जो जुर्म बहुत पहले छोड़ दिया था वही जुर्म बरसों से मेरा पीछा कर रहा है उसी से पीछा छुड़ाने के लिए मैं भागता रहा अब जिन्दगी का आखरी वक्त करीब आ गया है सोचता हूँ मरने से पहले मुझ पर जो एक कर्स है उसी चुका दो कर्स? कैसा कर्स? उस बच्चे का कर्स जिसे में तुम्हारे हवाले कर गया था वह बच्चा तो अब जवान हो गया है बादशाह वह देखो इतना बड़ा हो गया है आप तो कमाने भी लगा है वेटर की नौकरी करता है वेटर की नौकरी? इतने बड़े सेट का बेटा टॉकर अलो हाँ मैं सेट धनराज बोल रहा हूँ सिर्ट जी मुझे आपस एक बहुत जुरूरी काम है मैं फॉरन आपसे मिलना चाहता हूँ आप कौन बल रहे है बादशाह जो आपकी खोई हुई खुशियां आपको लटा सकता है क्या तुम तुम जहनते मेरा बेटा कहा है अरे तु फिर मुझे बताओना मेरे बेटे के बारे में तुमारा मुम मोतियों से भर दूगा बादशाह अपनी तमाम दौलत तमाम जाइदात तुमारे नाम लिख दूँगा बस मुझे मेरा बेटा दे दो एक और खास बात जब तक मैं आपसे ना मिल दू इस बात का किसी को पताना चले अरे हीरा हीरा ये खुशकबरी बात बड़ी खुशकबरी हमारा बेटा हमारा देख तु किसी को पताना नहीं है फिर बताऊंगा हमारा बेटा जिन्दा है परवती ओ परवती ओ परवती क्या हुआ अरे, हमारा बेट इमें मिल गया हमारा खोया हुआ बेटा ये क्या कहे रहें अप मैं सच कहरा हूँ परवती, मैं सच कह रहा हूँ अभी फोन आये था किस दे किया था? अरे हाँ वो वो उच्छा, बश्छा ने फोन किया था वो जानता है हमारा बेटा बीस साल पहले मरा हुआ मुर्दा, जमीन भाड़कर बहार निकल आया है, उसे दुबारा दफन करना है बाच्छा मैंने जो तुझे नौ घंटे की मौलत दी थी, वो खतम हो चुकिया सुना था तु बड़ा सूर्मा है, यह थे पेवार करेगा अगर सच मुछ मर्द का बच्चा है, तो एक चाकु मुझे भी दे दे चाकु एक है, मगर चलाएंगे हम दोनो बुड़ापे का जवानी से मुकाबला कभी नहीं होता, शिवा निजर कमजोर हो चीकिया मेरी मुकाबला तो करना ही है बाच्चा, चल बुड़ापे और चवानी का फर्क भी मिटा देता हूं कर दोड़ापे अज़,ोज़,दोब,ड़ दोजब है कर दे तद कर दो कर दना कर दो तो झाल जब गर्वब नहार घर तरीड़ा लो एगने हैं! क्छिम प्राइओ साथ प्राइब की खिर अच्छारी लगार है! झाल झाल प्राइब तीर उते लिट्टete खिर सार्ट झाल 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 प्हतल आट्ड़ isे खड़ू ज होगाई जाओ। एक्ड़ार के टी कि आरषैं प凌ड़ार को कि ढबस्ति को एक्ड़ार क jadi उ高डर inश станов को तू सच मुझ बड़ा च्छा चाकु चलाता है लेकिन याद रख ये चाकु बड़ा बैमान होता है ये चाकु नहीं तू बैमाने बाच्छा तूने हीरा से किसी का खून बहाने की कीमत लेकर भी उसका खून नहीं बहाया किसका खून बहा था श्वा एक दूद पीते मासूब बेगुणा बच्छे का जुबने बचाओ के लिए ना भाग सकता था ना चिला सकता था अहां मैं उसे मार नहीं गया था लेकिन जैसे ही मैंने उसको मारना चाहा उसने मेरी तरफ ऐसे मुस्कुरा कर देखा कि मेरा हाथ काप गया चाकु किर गया फिर चाकु मेरे हाथ से कभी नहीं उचसका शिवा कभी नहीं उचसका एक बात सिन्दगी भर याद रखना शिवा पहादरी चाकु उठाने में नहीं उसे तोड़ देने में है तोड़ दे इस चाकू को, तोड़ दे वरना ये चाकू एक दिन तेरा भी साथ छोड़ देगा शिवाद आप कब तक उसके इंतजार में ठैलते रहेंगे? पारवती मेरी समझ में नहीं आता, वो आदमी अब तक आया क्यों नहीं? जूट की जबान होती है बाबा, पाव नहीं होते मुझे ऐसा लगता है कि आपकी साथ किसी ने बेहुदा मजा किया है नहीं बेटी, मेरा दिल कहता है कि फिर वो आदमी एक नंबर का धोके बाज होगा जो शायद आपकी कमजोरी का फाइदा उठा कर आपसे रुपए एटना चाता हो फिर बाद में किसी और वज़य से उसने अपना इरादा बदल लिया हो नहीं बेटे, उसकी आवाज में सच्चा ही थी बेटे की जुदाई का लावा जो बरसों इसने अपने दिल में दबा रखा था अचाना को फटकर बहर आ गया बुड़ा वसियत बनाने से पहले मर गया उसकी मौत का मुझे इतना दूख हुगा जितना अपने सगे बाप के मरने पर भी नहीं हुआ बच्चा पालटी, मुर्गा आ रहा है जो बताया था समझ गाए ना हाँ गुड़ गुड़ अभी आया अरे बाल डाला रहा हाई गरीब को बाल डाला हाई हाई को है गरीब की सुनने वाला मर गया गरीब अरे माल डाला भाई साब, ओ भाई साब, कहीं चोड़ तो नहीं लगी अब या अन्दा हो गया क्या सर से लेकर पाओ तक जख्मी हो चुका हूँ और पुछरा कहीं चोड़ तो नहीं लगी और है मेरी माँ मेंबर यारे पुलीस, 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 पुलीस नाई नाई बच्चा लोग पुलीस को मत बुलाओ, मत बुलाओ वैसे भी शकल से इतने शरीफ लोग लगते हैं पुलीस आ जाएगी तो इनसे बहुत लंबा तोड़ पानी कर लेगी ना सेर्ड जी, सेर्ड जी, आप मुझे ही कुछ दवा पानी के पैसे दे दीजे सेर्ड जी से क्या बात करता है, मुझे बात कर साल ला, सूट पहन लिया तो ड्राइवर से मालिक बन गया क्या ड्राइवर का बच्चा, ड्राइवर है, ड्राइवर ही रहेगा और वैसे भी ऐसे भाड़े के सूट मैंने बहुत पहन लिया, ड्राइवर के अलाद सेर्ड जी, अगर मैं गरीब ना होता, तो आप से कभी अस्पताल का खर्चा भी नहीं मांगता चले, सो रुपे लाए, चल अबे, हट, बिकारी समझ रखा क्या, सो रुपे में तो ड्राइवर को हाथ भी नहीं लगाता है सेर्ड जी, मुझे कम से कम हजार रुपे तो दे दीजिये, बहुत धर्द हो रहा है यह बचो एश करो, चाकलेट खाओ हमें एक रुपया, खुद एखजार रुपया अबे दूँगा एक, तुम लोगों ने किया ही क्या है, खाली बक्रों की तरह चिलाए, खून-खून जान तो खत्रे में मैंने डाली कहीं पेंतरा उल्टा सुल्टा पढ़ जाता तो लेने के देने पर जाते पूरी की पूरी गारी मुझ पर चट जाती और तुम लोग बात करेंगी बात तो सही कह रहे हो भाईया अब आप इस समझाओ ना इन बच्चों को मैं भी बागता हूँ अरे तुम कहां कि सक रहे हो पुलिस सेशन नहीं चलोगे बेटे नहीं सेड जी आप ये पैसे वापस रख लीजिए आप तो मेरे भी बाप निकले मैं तुम्हारा बाप नहीं हूँ लेकिन हाँ तुम्हारे बाप से जुरूर मिलवा सकता हूँ अच्छी एक्टिंग करते हो आओ मेरे साथ कहां अरे आओ ना बिठे अरे आओ ना बेटे बाप जी नहीं पैसे नहीं आपस कर दिया लेकिन हीरा मैं कैसे यकिन कर लूँ कि ये मेरा बेटा है बागवान उसकी आत्मा को शांती दे बेटा देखाओ अपने पिता जी को क्या निशानी निशानी ये देखे सेड जी क्या ये वही लॉकेट नहीं जो आज से 20 साल पहले आपने अपने हाथों से अपने बेटे के गले में डाला था पारवती ओ पारवती पारवती 20 साल बाद हमारा खोयवा बेटा मिल गया ये ये हमारा मुन्ना है क्या मैं ही तुम्हारा बद में सी मुन्ना हुआ बेटा मेरा बेटा कहां था तू इतने दिन बंबाई के जोगुडबटियों में किस हाल में था ये मत पूशेगा पेटे पेटे ये के कर रहा है तो रो वह आज के दिन नहीं रोते आज तो खुशी का दिन है रोने दीचे पिदाची रोने दीचे आज तक तुम्हें सिर्म दुख में रोता है आज पहली बार खुशी में रोने का मौका मिलने मुझे रोने दीचे न बसकर बेटे बसकर कैसे बसकर हूँ तुम अपने असली माबाप से मिलते तो तुम्हें बता चलता बेता, चल मैं तुझे तेरा कमरा दिखा दू तुम फिकर मत कर माँ, मैं अपना कमरा खुड ढून लूगा अच्छा बेता तरी, तर्दे बाद ही रो तर्दे बाद पार्विती मैं शुक्री आएला, मेरी तो लाइफ बन गई ए जल पड़ी, मेरी तो निकल पड़ी वाहिरा, अंकल, क्या कमाल की जगा ले आओ मुझे यहां तो रोज फ्री में बाइस्कोप भी देखने को मिलेगा आएला, अच्छा टाइम पास भी हो जाएगा आएह आगे, हाँ, और थोड़ा उपर, वापा आएह, करेक्ट, एकदम ऐसे हाँ, आपे आफ आप बातामीब, तुम अंदर करती गुसाएगो बार रिकल, आप जादा, मॉक्यी का भाइदा उठा दे, बार आएयायायाँ, अरे अंकल, आपने तो मेरी जिन्दगी बना दी, आपने मेरी लाइफ बना दी, अंकल फिर से ना मुझे एक बार पीछे लात मारी है, ताकि फिर से मैं अपने मन्जिल तक बहुत सको, अंकल बहुत सबर्दस माल ही है, वैसी पठाका है कौन, मेरी बेटी है, हाई, आपकी बेटी, अरे बबूल के हो गए, क्या कहा, अरे कुछ नहीं, कुछ नहीं, पापा, आज तो हमारे घर में कोई पाटी नहीं है, तो यह यहां कैसे आ गया, आया नहीं हूँ मेम, सब लाया गया हूँ, ताकि मैं सारी जायदात का लाउता वारिस बनूँ, क्या, हाँ कामीनी, अपने सेड़ जी का खो दोबारा कभी मेरी बेटी की तरह मांग उठा कर देगा, तो आँख निकाल कर हाथ में दिलूगा, मेरी आखे आपके, कोट के बटन की तरह नहीं है, जिसे अब जब चाहिन निकाल ले, नकली बेटा बना कर लाए हैं, तो असली बेटे की तरह जरा राज करने दीजे, बार बार धंकीत देऊगे, तो पॉल खोल दूगा, सब्जे, अरहां, एक दरजन पान मेरे रूम में बिजवा देना, रखता है मैंने कुट्टे को घी पिला दिया, अबे, जल भार निकल, अन्दा होगे, क्या, अरे, मारा मत, माना मत, मैं हूँ सलीम, सलीम, अबे, सलीम तू, अरे, इस गाड़ी में, ये गाड़ी का समारी, अरे, मारी नहीं, ये गाड़ी मेरी है, मेरी है, मेरी है, क्या, आ, ये सब तकदीर का चक्कर है मेरे दोस्त, साले, तेरी तकदीर तो पैदा होते ही फूड गई थी, तो स्मगलिंग तो नहीं करने लगा, इस स्मगलिंग नह युझा अपने के लिए बढ़ी गाड़ी बिलेगी अभे तु इस हीरा को नहीं जानता एक नंबर का हरामी है यह जो तु पहन कर आया ना कुछ रहने नहीं वाला सिरफ चट्डी रह जाएगी अरे तो फिर तु मुझे कहा जानता है मैं तो हीरा की चट्डी तो पतार दूगा अरे जाता कहा है आज तो मेरी जेकपोट लग ड़ी है चलता है माल वाल उड़ाने उस जन्नत में अभे साले तू नहीं सुद्रेगा आए हुजूर आए तश्रीव लाए हसीनों का मेला अरे सलीम ये तू है ओ येस मासी दिस सलीम लग्खम स्टार चेंज क्या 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 बला रहे इसका मतलब ये है कि आज कल तुमारे सलीम का किसमत का सितारा बदल गया अरे येलो मॉसी पैसे चलो चले लड़कियों पारोखा है क्या बात खबरदार हाथ मत लगाना हाथ नहीं तो क्या मू लगाऊं शिवा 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 मॉसी ने पारो को पेच दिया तो मैं क्या करूँ अरे कुछकार उसे बचा ले वरना वो लोग उसकी इज़त निलाम कर देंग गे अरे मैंने क्या उसकी इज़त का ठेका लिया है जो उसके बचाने जाऊं कैसी बात का मतलब अरना तो वो दुरुबद ये नामक क्रिशन जो उसकी इज़त बचाओं जा पेरा भेजा मत खा एक मिनिट शिवा अच्छा हुआ आज मेरी आँखों के सामने से घलत फेमी का परदा हटा दिया तुने अरे तु क्या जाने इज़त क्या होती है आज तक तुने लोगों को बेज़त ही किया है माफ करना पारो यह हीरों के व्यापारी है इसलिए हीरे को करीप से देखने की इनकी आद्द है शिवा एक कपड़ा जो तू अपने सर पर बानता है न जिसे तू अपना कफन कहता है अरे जिस दिन तू मरेगा ये कफन तेरी लाश को जरू ढाग देगा लेकिन तेरे गुनाहों को कभी नहीं ढाग पाएगा अरत की इज़त बचाने से बड़ा पुनिया का कोई काम नहीं है शिवा अगर मुझे पुनिया नहीं पैसा कमाना तो फिर दुनिया सच कहती थी कि तूनी ही अपनी मा का श्युक है ना शायद किसीने तुझे पैसे दिये हुंगे अपनी ही मा का कुल करने है सलीम मैंने अपनी मा का खुन किया है कोई बेच अपनी मा का खुन का दिखता है कोई बेच अपनी मा का खुन का दिखता है मारलिया अगर तू नहीं मारेगा अपने दोस्त को तो कौन मारेगा चलाज थुक दे दुनिया की जुबान पर बचा ले एक औरत की इज़त को अरे दुनिया माने या ना माने तेरा यह सलीम जरूर मानेगा कि तू अपनी मा का कातल नहीं कि अरे यह सावाज दल्ले तुम मार खा रहा है अच्छ एक बात पताएं यह पैसे तेरे है हाँ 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 कर दो कर दो खिरेंस तो का सवांक ठाइचन कर दो आफ बड़े है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो क्या हुआ? हरामजादे, तुव आदमी है या जानवर? मैंने तुछे कहा था कि महमानों को खुश करना है इसका मतलब यह नहीं कि जबरदस्ती जब पारोजी धंदा नहीं करना चाहती तो इने उठाने की क्या ज़रूरती? शिवा, मैं इनकी तरों से माफी मंगता हूँ पैसे भी तुम इनके किये की सदा दो देई चुके हो तीन ब्योश हो और यह साला ब्योश होने वाला है अब उल्लू के पठे माफी मांगा माफ कर दो शिवा माफ कर दो साला ब्योश हो गया, शिवा आओ, आओ, आओ सबसे हो मुश कर दो ब्योश हो कर दो कर दो कर दो कर दो गली नहीं लगोगे चंदर तुमारे हातों की लकीरों से तुम करोड़ पती हो वो तो हूँ चिसे तुम जैसी ललकी प्यार करे वो करोड़ पती नहीं तो और क्या है मैं मजाक नहीं कर रही हूँ तुम सचमुच लाखों लोगों को बिठा कर खिला सकते हो लाखों लोगों को शायद तरक्की हो जाए वैसे होटल में बंदा हजार लोगों बिठा कर खिला चुका है मजाक लगता है जाओ अब फुशे नी बताथे भाईया के आने का वक्त हो गया मुन्नी आ गया बेटा पाहे लागू बाबुजी देखिए आपके लिए नया चश्मा लाया हूँ अरे नया लाने के क्या जुरूर थी उसी को पनवा देता बाबुजी वो बहुत पुराना हो गया था और एक दम खराब देख मा देख तेरे लिए साड़ी लाया अरे बेटा क्यों बेवज़ा फजूल खर्चे किया करता है हर मैने की पहली तारीक को साब के लिए कुछने कुछ लाता रहता है बेटा कभी अपने लिए भी तो कुछ खरीदा कर अरे मा मैं ठेरा मजदूर आदमी अच्छा अच्छा ज्यादा रोमेंडिक मत बनो लाओ मेरे हाथ में तनक्वा दो अरे भाई ये लो इसमें से जो ही के कॉलिज की फीज अलग करते ना अच्छा बाबुजी की यानक लाए लाया मेरी जान मगर हर बार की तरह इस पार भी तरह लिए कुछ नहीं ला सका सब कुछ तो है मेरे पास तुम, तुमारा प्यार और क्या चाहिए अचा सणो, मुन्नी का है? मैं यहा हूँ बाबु अले मेरी मुन्नी आ जा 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 क्या लाए हो बाबु? अरे कैसी चीज़ लाएं, जो देखोगी तो ना चुठोगी मैं कैसी देखूँ बापू? उन्नी, उन्नी, उन्नी तु देख सकेगी अगले मैहिने के पहली तारिख को मैं तेरी आँखों के डॉक्टर को अडवास देदूगा और तेरे बर्डे से पहले तेरा ऑपरेशन हो जागा और तु सब कुछ देख सकेगी सच बापू, मैं देखने लगूँगी हाँ बेटे फिर मैं सब को देखने लगूँगी ना आपको, मा को, दीदी को, दादा दादी को और सब को देखने लगूँगी हाँ बेटी तो सबको देखने लगेगी, सबको देखने लगेगी, मा को, मुझ को, दादा दादी को, सबको देखने लगेगी मेरे बेटी कर देखने लगेखने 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 लगेख कर दो कर दो कर दो कर दो दो वाग्या कर दो अ च्या का अ कि कुछ लग टो अब पार करो अजे नमस्कार डॉक्टर का मैंने तुमसे जिक्र किया था वो आ गए है तुम चाहो तो कल तुमारी बेटी के आँखों का उपरेशन हो सकता है लेकिन डॉक्टर साब उसके लिए तो पचास अजार रुपे की ज़रौत है उसकी फिक्र तुम क्यों करते हो तुम सिर्फ ये कहो बच्ची की आँखों का उपरेशन करवाना चाहते हो ये भी ये भी कोई पूछले की बात है डॉक्टर साब मैं आपका आइसान कैसे चुकाऊंगा भाई इसमें आइसान मैंसान वाली कोई बात नहीं भाई मेरा नाम हीरा है अपने नाम की तरह मैं बिलकुल हीरा हूँ दोस्त बनका जो मुझे अपने गले लगा लेता है मैं उसकी शोबा बढ़ा देता हूँ खैर मैं ये कह रहा था कि हम तुम्हारी अंधी बच्ची की आँखों की रोशनी वापस दिलवा रहे हैं तो बदले में जब कभी हमारा माल यहां से गुजरे तो तुम अपने आँखे बंद कर लेना ड्यूटी पर मेरी आँखें सिर्फ मौत ही बंद कर सकती है बाई अच्छा हुआ तुम घर पर ही मिल गए एक आदमी को बढ़ाना है पिछली बार हीरा सेट तुम ने मुझे बाच्छा को मारने की सुपारी दी थी और बाच्छा के आगे बीचे रोने वाला कोई नहीं था तुम जोड़ बोल रहे हीरा सेट पाच्छा ने मुझे मरतवत कहा था कि तुम ने उसे एक बच्छे को मारने के लिए पैसे दिये थे और वो इसलिए निमार सका क्योंकि उसे उस पर दया आ गई अरे ऐसी कोई बात नहीं है शिवा बच्छों से तो मुझे भी लगाव है वो साना जूट बोला था वो तो पैदाशी गदार था मेरी बात का यकीन करो अब किसे मारना है सत्य परकाश को गोधी में काम करता है इसके आगे पीछे भी कोई रोने वाला नहीं है बिलकुल अकिला है एक मिनट सत्य परकाश मुन्नी फाइल दे ना बिटी नहीं पहले पपी हो हो हम तो भूली गें आप फाइल दे दो पपू आपको याद है आज पहली तारिक है आपने मुझे क्या वादा किया था अरे हाँ याद है अच्छी तरह याद है आज शाम को मैं डॉक्टर के पास जाऊंगा उसे अपॉ सबसे पहले तुम किसे देखना चाहोगी मुझे देखेगी और किसे नहीं मा मैं सबसे पहले बापू को देखूंगी है मेरी बिटिया है अच्छा मा अच्छा बाब जी जी तेरा बापू सहत का ख्याल रखना आते वक्त दवाई लेऊंगा आपके लिए अरे जो ही का है जो ही हाँ भीया अरे अंदर क्या कर रही है तू कॉलिज बाले नहीं जाना है जाओंगी बीया अरे क्या हो गया तुझ है जानगी क्या होगे ऐसे कुछ दिनों से देख रहा हूं बड़ी चुप चुप सी गुम्सुप सी रहने लगी है यह आपको किसी से मिलाना चाहती है आच्छा उससे तेरी भावी नी मुझे सब कुछ बता दिया है आज में लेते साथ बजे मेरी डूटी खतम दी इस साथ कि में नहीं बोलेगी जारी भावी थेंक्यू सत्य प्रकाश कौन हो तुम इस वक्त यहां क्या कर रहे हो तुम कुछ लोगों के काम में रुकावट बन रहे हो इस लिए मेरे चाकू ने तुमारे खून को चकनी की कीमत दे लिए चाकू तो बेजुबान होते हैं उनके नाम पर खून बहानी की कीमत तुम जैसे दरिदे मकवास बन करो नौगटी के मौला देता हूँ अपनी जान बचाने के लिए जो कुछ कर सकते हो, कर लो सत्यप्रकाश सत्यप्रकाश सच्चाई का रखवाला है वो तुम जैसे किराय की गातिलों से नहीं डरता जो खून में डूबी उई रोटिया खाते हैं खामोश हो जाओ सत्यप्रकाश परना आज मेरा सूल टूट जाएगा मैंने तुम्हें नौ गंटे चीने की महलत दिये लेकिन मैं तुझे नौ गंटे की महलत नहीं दूँगा सत्यप्रकाश पीछा नहीं छोड़ेगा सत्यप्रकाश पीछा कमी नहीं छोड़ेगा आपको कुछ नहीं होगा, खबराई ही मत, मैं भी डॉक्टर को लेके आता, अभी लेके आता ने अरे कोई है, चाकीडार, अरे कोई है? देखे भाई साब किसी निनक privilege अखाश डॉक्स काश्मा कर दिया आ अभी वेख स्ताने काश्म pliers अरे अरे कौन हो तुम, कहा कुसे चले आ रहे हो, देखे, मेरे पीसे पुलिस परी, मैंने कोई गुना ने किया, मैं ने दोश हूँ, बगवान की सोखन में निर्दोश हूँ, तो मैं क्या करूँ, मुझे थोड़ी सी जगा देदी चुपने के लिए, पुलिस चले जाएगी तो मैं भी चला जाओंगा, देखे, मैं अपने घर में अकेला काने वाला हूँ, आगर मुझे पुलिस पकड़ लिया, तो मेरे बाबा फूकर सबने से मर जाएंगे, मैं आपके आगे हाँ जोड़ता हूँ, आपके प्लेर बोड़ता हूँ, ये तुम, अरे ये क्या कर रहे हो, अच्छा उठो, उठो, मैं आपका यासान जिद्धी बननी बोलूँगा, मुझे मचा लेजे, पीस, अच्छा ठीक है, तो महां अ मैं देखती हूँ, कौन है वो बेकोसी, तुम ठारो भावी मैं देखती हूँ, क्या बात है इंस्पेक्टर साब, एक मुझरिम खून करके भागा है, कहीं वो यहां तो नहीं आया, यहां कैसे आएगा, आखिर ये भी तो एक सिक्योरिटी आफिसर का घर है, सॉरी, मैंने आ मुझे दुख के साथ बताना पड़ रहा है, वो खूनी इन ही का कतल करके भागा है ये क्या नर्द किया तुम बहिया का खूनी, उस कामरे में चुपाई, स्पेक्टर साब, और अफ्तार कर लीजी उसे लगता है भाग गया, चलो दादाजी, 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 हाँ, बेटा, क्या हुआ दादाजी, आप रो रहे हैं, बेटा, तेरा बापु हमें छोड़ कर इतनी दूर चला गया, कि आप उस लोड़ कर नहीं आएगा मा, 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 देखिए ना, तादाजी क्या बोल रहे हैं, रो भी रहे हैं, जूट बोलते हैं, बापु मेरे आंको का एलाइज काया बगेर, कहां जा सकते हैं, बस अभी आती होंगे, तुम इसलिए नहीं रो रहे हो ना मा? मा, मैं देख नहीं सकती, तुम उच्छे छुपकर तो नहीं रो रही हो यह एक विद्वा किया है, जिसने इस गार की खुश्या बर्पाद किया भगवान उसे चैन से बर्दे भीरा दे बर्दे भीरा दे वा बेटा वा सेंट लगा रहे हो अपनी पूरी जिंदिके में कभी इतना सर पर तेल लगाया है नहीं अंकल वही कसर तो मैं पूरी कर रहा हूं अच्छा जल्दी से पाँच हजार रुपया निकाल लिया पाँच हजार क्यों नहीं क्यों नहीं पाँच हजार अब इस हड़क चाप अपनी आउकाद मत भूल मतलब आउकाद पर आ जाओं पाँच हजार से कम का तौफ़ा तो पसंदी नहीं आपकी बेटी को रामजादी क्या कहाँ? मेरा मतलब है मेरे बेटे तु मेरी बेटी को क्यों भजा रहा है अरे भूत परेद भी साथ घर छोड़ देते हैं अंकल भूत परेद ही तो साथ घर छोड़ते हैं इंसान तो घर में ही नजर रखता है ओ संभलके कामनी संभलके जब ठोकर तुम्हें लगती है तो चोट मुझे लगती है इधर आउट देखो रावी मैं तुमसे एक बात साफ साफ कह देना चाहती हूँ नहीं नहीं मैं जानता हूँ तुम प्यार करती हो तो मुझसे लेकिन प्लीज अपनी जुबान से मत कहना मेरा चोटा से दिल इतनी बड़ी खुशी बरदाश नहीं कर पाएगा मैं तुम्हें तुम मुझे नहीं मैं तुम्हें ले जा रहा हूँ तुफा दिलाऊँगा अपनी बड़ी गाड़ी में घुमाऊँगा आलिशान होटल में खाना खिलाऊँगा यकीन नहीं आता तो यह देखो तुम्हारे कंजूस बाप के रुपए क्या मेरा मतलब है रुपए मेरे ही बाप के हैं मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाओंगी अफ ओ चली भी जाओ, क्यों दिल तोड़ती हो मारे बेटे का देखो बेटी, मेरे बच्चे ने पतानी कितने दुख उठाए हैं तुम्हारे साथ रहता है न, बढ़ा खुश रहता है जाओ बेटी आप भी कहो न, अंकल अहाँ चलो, बाई माँ बाईड़ बाई अंकल Państwo सत्य प्रकाश यही है, यही है इसेने मेरे पती का खून किया तुमने मेरे भवी का खून किया नफरत करती हो मैं थुम्हारे हो नफरत आए! मैंने खुने किया! माखुनी नही हो! जुदर बेटे! क्या हुआ बेटे? यह क्या कह रहा है तो? हें? पता ना क्या कह रहा है तो? कुछ नहीं, बादा! कुछ नहीं. एक एक बुरा सबना देखा था. आप सब ठीक है. दादा जी, दादा जी. हाँ, बेटे, मैं यहाँ हूँ. आजा, आजा, आजा. क्या हुआ बेटे? दादा जी, मुझे बहुत धूख लगी है. कल से माने मुझे कुछ भी खाने को नहीं दिया. बापू आएंगे ना, तो उनसे मैं मा की शिकायत करूँगी. ऐसा नहीं कहते बेटे, तू अंदर जाके बैठ, मैं अभी तेरे लिए कुछ खाने को लेके आता हूँ. जल्दी लाना दादा जी. जल्दी लाँगा बेटे. आसे लाकर दोगी उसे, घर में तो कुछ भी नहीं है. इतने दिनों से छोटी मोटी चीज़े बेच कर ही तो घर चल रहा था. मंगल अब तो बेचने को भी कुछ नहीं रहा. इसे बेच दीजे बाबु जी. ये क्या कह रही हो भवू? मंगल सूतर बेच होगी? नहीं, नहीं, अगल हो गई हो क्या? यही तो एक आखरी निशानी है उसकी. उनकी आखरी निशानी है नहीं, बाबु जी. मुन्नी है. अगर मुन्नी को कुछ हो गया, तो मैं उन्हें क्या जवाब दूँगी? बहुक लगने पर ये रोटी तो नहीं बन सकना, बाबु जी. इसे पेश दीजिए. नहीं, बहु इसे रहने दो. साथ एक साथ ही न मुझे गोदी में एक चौकिदार की टेंपररी नौकरी दिलाने का वायदा किया है. जाकर उसे मिलता हूँ. भला आदमी है. शायद कुछ एडवांस भी दिला दे. कौन है भाई, कम से कम राज को तो आराम से सोने दिया करो. सोने का इतना ही शौक ए हीरा तो कहो. ऐसी नीन सुलादूं के दोबारा कभी जागी न सको. अरे बलवन तुम? हाँ मैं. भाई सिंगापूर से लोटा तो पता चला कि तुमने सत्य प्रकाश का राम नाम सत्य कर दिया है. खुशी हुई है जानकर. अरे तुम खुश हुए तो हमारे लिए समझो भगवान खुश हो गया. मैं इतने बरसों से हौंग कॉंग में सिर्फ खुश होने के लिए नहीं बैठाओं. मुझे 24 घंटे सिर्फ नोट दिखाई देते हैं. नोट. और से सुनो. हमारा 50 करोल का कंसाइनमेंट दो दिन में बॉम्बे पहुँशने वाला है. अरे तुम उसकी विगर मत करो. गोदी के सारे आदमी समझे तुमारे मुलाजिम है. अगर फिर कोई इमानदार दीवार बनकर खड़ा हो जाए, तो उसे भी मिटा देना. और जब बात तुमारे हाथ से निकलने लगे, तो हमें फोरण खबर कर देना, समझे? कर दूँगा खबर. अब कोई माई कालाल केंख़ा बनकर मेरे रास्ते के रुखावट नहीं बन सकता. बिल्ला, जहां भी अपनी बेटियां पड़ी है, आरामज निकाले, कोई रोक टोक नहीं है, यहां कोई आने वाला भी नहीं है. क्यों भाई, क्या हो रहा ये सब? आवाज मत करो बाबा, यह से बड़े खतरनाक गुंडे मवाली हैं, जान से जाओगे. मतलब के जान के डर से तुम इन गुंडे मवालीयों को सारा गार कानूनी माल ले जाने दोगे? अरे कैसे चोगजार हो तुम? मैंने कहा ना आवाज मत करो. चुप रहा हूँ, मैं माँ से नहीं डरता. जल्दी करो, भागो, कोई आ रहा है. तत्य प्रगाश के बाद ऐसा कौन सा हराम जादा पैदा हो गया, जो इमानदारी की सीटी बजा रहा है. यही तो समझ में नहीं आ रहा हिरासेट. सारी बाते तय हो चुकी थी. हम सारा रास्ता साफ गरवा चुके थे. मगर पता नहीं किसने यह सब गरबर कर दी. जो भी आदमी है, मैं नहीं चाहता दुबारा सीटी बजाने के लिए जिन्दा बचे. शिवा को फॉरन मा भेजो. कौन हा भाई? कौन चाहिए? मुझे बिशंबरनाथ से मिलना है. हाँ, बोलिए. मैं ही बिशंबरनाथ हूँ. मुझसे क्यों मिलना चाहते हूँ? कौन हो तुम? मैं, मैं वो. कहीं तुम्हें, बड़े साहब ने तो नहीं भेजा, यहां नौकरी के लिए. हाँ, बड़े साहब ने बेजा है. अरे तुमने तो मुझे चौका ही दिया. मैं खाना खाने बैठा ही था के तुमारी आठ सुनी. मैं तो डर गया. मुझे लगा के तुम भी वही हो जो यहां मारपीट करने आते हैं. मैं बैठ के बाद चीत करते हैं. मैं आओना भाई. बैठो. बैठो बैठो. बैठो भाई. लो, खाना खाओ. लो, बैठो भाई. काना घर का है. मैं. क्यों? रूखी सूखी है, इसलिए. क्या करूँ मेठा. बगवान ने इस भूडे को बे-साहरा कर दिया. हमारा बेटा यही नौकरी करता था. मां डाला किसी जालम ने उसे. सत्य परकाश नाम था उसका. उस अत्यारे ने एक मां की गोदी नहीं उजाडी. एक जहागन को भी विध्वा कर दिया. जवान बहन और मासूम बच्ची का सहरा भी छीन लिया. खेर, मेरी इन बातों से तुम्हे क्या लेना देना? का ना खाओ. अरे, कहां गया है? यह क्या लगा रही हो? दुर्गा मा की तस्वीर. यहां कोई तस्वीर अस्वीर नहीं लगा नी. इस घर की दिवारों को विरान रहने की आदत है. शिवा यह भगवान की तस्वीर है. वो घर घर नहीं होता, जहां मंदिर नहों. मुझे किसी मंदिर में रहने का शौक नहीं है. निकालो इस तस्वीर को बाहर भेग दो. ऐसा सोचना भी बाप है, शिवा. तुम और तुमारा भगवान कान खोल कर सुन लो. मेरा पाप और पुन्ये से कोई वास्ता नहीं. जिस चीज को मैं जानता नहीं, उसे ममानता नहीं. बाहर भेग दो उस तस्वीर को. शिवा, भगवान की तस्वीर तो उन पोठों पर भी होती है, जहां और और तुम्हें इतना फर्क है, उनका जमीर मर चुका है, पर तुम्हारे अंदिर जमीर है अभी तक. और जिस दिन तुम्हारा इमान, तुम्हारा जमीर जागेगा, भगवान को जानने भी लगोगी और मानने भी लगोगी. मुझे आरो उस चीज से नफरत है, जो जमीर नाम की चुया को पर मारने का मौका दे. जमीर इंसान को अमीर नहीं मना सकता, लेकिन तुम्हारा ये भगवान, उसे गरीब, और उससे भी बत्तर बद्रसीब रूब बना सकता है. मैं इन दिवारों पे ऐसी कोई चीज देखना नहीं चाहता, जो इंसान ने ढूंग के लिए बनाई हो. नहीं शिवा. और हज्जो मेरे लास्ते से. बत्चा कएा मेरे लास्ते से. होज्जो मेरे लास्तेặtट लास्ते से. Stackinek पड़ मेरे लास्ते. स Similar बत्तर च्रफ्व精 के परीब, ह Михаरण है. झाल झाल कि अच्छा आइट तुम्हें बदलना अरे सत्या प्रकाश के बाप से तो क्या उसके पूरे खांदान से भी मिलवाएगा तो भी मेरा दिल नहीं पिकलेगा जागेगा इसलिए कि जागता जिसका दमीर सोया हो मेरा दमीर सोया नहीं मर चुका है और उनसे किसी और नहीं तूने मारा थे तूने अगर हिम्मत है तो मेरे जागा कर दिखा दिखा कौन है बे माप करना मैं समझी मेरे बापू है बुजी वी लाल टेन लेकर अपने बापू को ठुलने निकलिये इसमें दो रोष्णी नहीं है रोष्णी रोष्णी क्या होती है शायद आपको भी नहीं मालूं तुम हाँ मैं देख नहीं सकती है कौन हो तु मैं मुन्नी हूँ अपने बापो को ढूनने निकली हूँ बहुत दिनों से वो घर पर नहीं आये आप जानते ही क्या मेरे बापू को कौन है तुम्हारे बापू सक्तिय प्रकाश में लिए आंको के डॉक्टर को लेने गए थे उसके बाद घर ही नहीं आये सारे घरवाले रोते रहते हैं मुझे कुछ पताते भी नहीं मैं पूरी पूरी रात उनका इंटिजार करती रहती हूँ आज सब घरवाले सोगर तुम्हें चुपके से उन्हें दूनने निकलाई आप जानते हैं मेरे बापू को मैं यह मैंने जानता है तुम्हारे बापू को ठीक है मैं उन्हें खुट तून रोंगी अरे सुनो इस वक्त तुम कहां जाओगी कहीं भी जाओगी मंगर आज तो मैं दून कर ही रूंगी नहीं मुनी मैं दून के लाओगा तुम्हारे बाप को अभी तुम घर चाओगी घर लेकिन घर का रासा तो मुझे मालम नहीं चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ ठीक है मुन्नी मेरी बच्ची कहां चली गई थी तो बापू को ढूनने गई थी मा कितनी बार कहा है तुझे अपने बापू को ढूनने मत जाया कर अबू तुझे नहीं मेलेगे कहीं नहीं मेलेगे ? बता गये ती कहा गये थी ? क्यो कहा दून .. क्यो गये थी ? यह क्या कर रहियो लही हो ? इस मामधूम ग और क्यों मार रहियो ? अ यही है हमारा सत्य परकाश जो हमें छोड़ का चला गे लेकिन अब उस मातूम को कैसे समझाओं जिसे तू ढून रही है वो तुझे अब कभी नहीं मिलेगा अगर आज आप इसे ना मिलते तो बदा नहीं कहा का ठोकरे खाती भिरती मेरी बच्ची इसे लगाशने सबस्क्राइब आडने साक्षणी होनो नहीं कहा है नहीं करू है शिवा शिवा, शिवा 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 कनल मynnवाशन शेवत Tabiiशना सब्ता है मेरे अल कि ख मेरे यहाथ खून से रंगे वें पारो, खून से! शिवा, शिवा, क्या हो गए तुम्हें शिवा? मैं आल बर्दास्त नहीं कर सकता पारो मुझे अपने आप से नफरत्सी होने लगी है मैं इंसान नहीं शैतान हूँ, शैतान! क्या बात है शिवा, आखर तुम इतने बेचन के हो? बताओ शिवा, कम से कम मुझे तो बताओ! मैं एक खूनी हूँ, खूनी! चंद रुपों के लिए मैंने एक ऐसे घरीब इंसान की जान ले ली जो अपने परिवार का एक ही सहारा था मैंने बहुत बड़ा पाप किया पारो, इतना बड़ा पाप जिसका कोई प्राश्चीत नहीं मुझे कोई रास्ता दिखाओ पारो, बताओ मैं क्या करूँ वरना अपने आप से लड़ते लड़ते मैं मर जाओंगा, मैं मर जाओंगा प्राश्चीत के लिए तुम्हारे पास एक ही रास्ता है शिवा अपने गुनाहों को पभूल करके अपने आपको कानों के हवाले कर दो लेकिन उससे भी बड़ा एक प्राश्चीत और है जिन बेसारों का तुमने सारा चीना है उनका सारा बन जाओ उन आखों के सारे आसु पोश दो जिन आखों में तुमने आसु दिये हैं हाँ सारा सामान बाहर ठेको जो इदर है वो सम ठालाओ चलो ठेको इदर हाँ इदर लाओ इदर ठेको बनवारी हम पर तरस खाओ ऐसा जुल मत करो हमें थोड़ी सी मौलत और दे दो बनवारी हाँ सेट जी हम बादा करते हैं कि हम आपकी पाई पाई चुका देंगे पाई पाई अरे अब तो तुम लोग एक पाई भी चुकाने काबिल नहीं रहे जरा ये तो सोचो बनवारी तुम हमें इस तरह बेगर कर दोगे तो हम जाएंगे कहां अरे मैं क्यों सोचू जहन्न में जाओ रुक जाओ लोगों को जहन्नू में भेजने का बहुत शौक है तुझे कहो तो मैं तुझे वहाँ पहुंचा दू बिना टिकेट अबे कौन लगता है तू इनका इनका जो लगता हूँ बाद में बताओं पहले मैं तेरा इलाज कर दूँँ मुझे हतापाई मत करना मैं बहुत कमीन एक रिसम का आदमी हूँ जानता हूँ इसलिए मैं चाहता हूँ के इन गरीबों का पीचा छुटे तुझे कितने गाए तेरा यह मकान अच्छा तो तुम खरीदोगे बहुत रुपए लगेंगे इतने रुपए कहां से लाओगे कहां गायब हो गए थे तुम पहली बार तुमने जुपारी लेकर अपना काम पूरा नहीं किया मैंने अपना काम पूरा कर दी जूट बोलते हो तुम जूट तुम बोलते हो सत्य प्रकाश का खून करवात वक्त तुमने कहा था कि उसके आगे बीचे कोई नहीं है कहा था न ना सिरफ उसका बाप, उसकी माँ, बीवी, बेट, बच्चे, सब खतम हो चुके थे, जाओ जाकर देखो, जिन्दा लाशों किता गूमरे, तम्शान हो गया उनका घर, ये राज सेट, तुमने एक चाकु से छे खून करवाए मुझसे, छे जिन्दगानिया खतम करवा दी, श बाकी के रुपे? हाँ, बाकी के रुपे, तुने मुझे सिर्फ एक आदमी को मारने के पैसे दिये थे, बाकी पांचों की मौत के पैसे भी तुझे ही देने पड़ेंगे, क्या बखवास कर रहा है ये, दिमाग तुनी खराब होगे इसका, मैं तुमें एक कॉड़ी ने बिस्तॉल से ज्यादा दम है इस हिंदुस्तानी चाकू में, बोल अपने चमचे से, चाकर दो लाक रुपे ले आए, वरना, दो लाक रुपे लेकर आओ जल्दी, रुक जाओ, ये बिस्तॉल मुझे दो, शिवा हमसे दुश्मनी बहुत महंगी पड़ेगी, इतना याद र पड़ेगा, और ये नीच का मैं पहले ही छोड़ चुका हूँ बेटा ये क्या, ये घर तुमने हमारे नाम लिखवा दिया, हाँ बाबा, आज के जमाने में कोई किसी को दो पैसे का उधार नहीं देता, और आपने हमें इतना महंगा मकान खरीद कर दे दिया, इतने सारे असान क्यों कर रहे हैं आप? ये समझ लो भावी शायद पिछले जनम का कोई करजा है जो मैं चुका रहा हूँ जुग जुग जीओ बेटा, मेरी उमर भी तुम्हे लग जाए, आज तुमने मेरे बेटे का सपना पूरा कर दिया उनका एक सपना और भी था, जो मुझे फूरा करना है वो क्या बेटे? मुन्नी की आखो में रोशनी जगानी है जरा आखे सामने करो, शाबाश, अब जरा ऊपर करो मिस्टर शिवा, आप जरा मेरे साथ आए मुझे अफसोस है मिस्टर शिवा, अगर इस बच्ची की आखों का उपरेशन छह महीने पहले हो जाता तो इसकी आखों की रोशनी लोट सकती थी इसका मतलब ये कभी देख नहीं सकेगी नहीं, डॉक्टर नहीं, ऐसा मत कहिए क्या ऐसा कोई तरीका नहीं जिससे इसकी आखों की रोशनी फिर लोटा है है, एक तरीका है चलो चाचा, क्या काई डॉक्टर अंकल ने, क्या मेरी आखे ठीक हो सकती है हाँ मुण्याघे ठीक हो जाएगी, अपनी मम्मी को देखेगी, मुझे देखेगी, सब को देखेगी क्या सब्मश मुझ मुझ्याजाचा शेक हो जाएगी हाँ भावी, हमारी मुनी देख सकेगी लेकिन शिवा, डॉक्टर साहब ने कुछ बताया, इसमें खर्च कितना होगा खर्च की चिंटा मत करो इसकी आँखों की रोश्णी वापस लाने के लिए, मैं खुद को बेच भी सकता हूँ शिवा, तुम्हारा प्रैश्चित पूरा हो रहा है, तुम्हारे जीवन के अंधेरी का सवीरा हो रहा है अब अपनी जिंदगी की भारे में क्या सोचो पारो मेरे चुरूम साहे की तरह मेरे जिंदगी से चुड़े हुए अन्जाम कुछ भी हो सकता है शिवा आपारू बच्पन में सिरफ मा का प्यार मिला मैं उससे बिच्छड गया अब तुम्हारा प्यार मिला डरता हूं कहीं नहीं शिवा, ऐसे बात दखो तुमसे बिच्छडने का खयाल भी मुझे, मुझे तड़ता देता है बहुत देर हो गए शिवा, मुन्नी भूकी बैठी होगी उसने कहा था, जब तक शिवा चाचा नहीं आएंगे मैं खाना नहीं खाऊंगी सत्य प्रकाश के खून के अलजाम में मैं तुम्हें ग्रिफदार करता हूं योर अनर, ये केस बिलकुल आइने की तरह साफ है मुल्जिम शिवा ने 22 मार्च की रात, गोदी के सेकुरिटी आफिसर सत्य प्रकाश का खून किया और फरार हो गया मैं आदालत में इस्पेक्टर लाल को बलाने की अजाज़त चाहूंगा जो मौकई वारदात के चश्म दीद गवाँ है इजाज़त है इस्पेक्टर लाल, 22 मार्च की रात, जब गोदी के ऑफिसर सत्य प्रकाश की हत्या हुई आपने मौकई वारदात पर पहूंच कर क्या देखा? सेकुरिटी आफिसर सत्य प्रकाश की खून से लत पतलाश और मौजरिम को गुना करके भागते लए देखा और उसके बाद, मैंने मौजरिम का पीछा किया पर मौजरिम पुलिस को चक्मा देकर भाग गया यह बात आप दावे से कैसे कह सकते है कि वो श्यवा ही था और कोई नहीं मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ के खुन इस शिवा के इलावा और कोई नहीं तैंक यू इंस्पेक्टर यर अनर सुपारी लेकर खुन करने वाला ये एक पेशावर हत्यारा है एक खतरनाक हैवान है इसलिए मैं दालत से दर्खास करता हूँ कि इसे इतनी सक्स सजा दी जाए कि हर पेशावर हत्यारा किसी का कतल करने से पहले काप उठे इसलिए और अनर मुल्जिम शिवा तुम्हारा कोई वकील है नहीं तुम्हें अपनी सफाई में कुछ कहना है मुल्जिम के खामोशी ये जाहर करती है कि वो अपना गुना कबूल करता है इसलिए ये अदालत ताजिरात हिंद दफा 302 के तहट सत्यप्रकाश के कतल के जुरूम में शिवा को मुझरिम करार देते हुए ये अदालत सजाए रुक जाए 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 आप काउन है मैं सत्यप्रकाश जी की बेवा हूँ जिनके कतल का केस यहाँ चल रहा है आपको जो कुछ कहना है कटैने में आ कर गईगी Your Honor 22 मार्च की रात को मेरे पती का कतल करने के बाद इत्तफाक से कातिल हमारे ही घर में घुसाया अंजाने में मैंने उसे अपने घर में छुपने की जगह दी जब इंस्पेक्टर लाल आए और उन्होंने ये बताया कि मेरे ही पती का खून हुआ है तो ये सुनकर मुझरिम फरार हो गया इंस्पेक्टर लाल क्या ये सच है Yes Your Honor Your Honor अगर दुनिया में किसी ने कातिल की शगल देखी है तो वो मैंने और मैं उस कातिल को करोडो में पहचान सकती हूँ शिवा मेरे पती का कातिल नहीं है Your Honor वो तो एक देवता है वो वो बिलकुल बेगुना है Your Honor बिलकुल बेगुना है सत्य परकाश की पत्नी की गवाई ने इस केस को नया मोड़ दे दिया है क्योंकि असली मुझरिम को सिर्फ इनों ने देखा है और यहीं उसे पहचानती है इसलिए ये अदालत इस केस को खारिश करते हुए शिवा को बाइज़त परी करती है और साथ ही साथ पुलिस को ताकीत करती है कि असली मुझरिम को अदालत में जल चल जल पेश करे बहुत चाल चल ली तुने हिरा अगर फिर कोई चाल चली तो मैं तुझे जिन्दा रहने के लिए नौ सेकंड की महलत भी नहीं दूँगा और तेरे आगे पीछे कोई रोने वाला भी नहीं रहेगा गाड़ी स्टार्ट कर वरना एक छटके में सरधर से अलग कर दूँगा तुम हो कौन? तेरे हरामी बाप का बाप हो तुम चाहते क्या हो? पहले जगा पर पहुंचना उसके बाद तेरे बाप का करजा सूथ समयद वापस लोड़ना चला गाड़ी? कामनी, मेरी कामनी रावी! कौन? गाड़ी चला वरना जबान काटकर तेरे हाथ में रख दूँगा चल, गाड़ी चला! तेरे चीक जंगल के जानवरों तक को सुनाईनी देगी, चाद़ी! तुम मेरे सारे जेवर, सारे रुपए रख लो और जाने दो मुझे, प्लीज नहीं नहीं प्लीज, नहीं रवी, रवी, आज अगर तुम ना आते, तो तुम्हें मेरा मरावा मुझ देखना पड़ता ऐसा मत को खामी, यह तो मेरा, फर्स था, मैं कहती हूँ, आज तुम्ने मुझ बड़ा एहसान किया है, आज फर्स और एहसान की चाद़ीवारे तोड़कर, मैं तुम्हेरे पास आ गई हूँ रवी, मैं तुम्हें उतना ही चाछती हूँ, जितना कि मैंने तुझे गल्ती से इतने जोर से ठोक दिया मुझे माप कर दे साले उस वक मेरा चापड बढ़ जाता ना तो तेरे बाल की खाल मेरा हाथ में आ जाती अरे मेरी क्या मजाल कि तुझ जैसे महान गुंडे की इजासत के बगार मैं तेरी मुझ के बाल से भी खेल सकूँ दोस्त आज तुने मेरी महबत मेरे प्यार को हग दिलाने के लिए मेरे हाथों मार खाई अब आगे बता करना क्या है लड़की तो अब तेरे हाथ में है अब उसकी लड़की के जरिये उसके बाप की जान तू अपने मुठी में कर ले मतलब शादी बाद में करना पहले पहड़ा पड़ उस लड़की से मंग नहीं कर ले हाँ मैं अभी जाता हूँ लेकिन बेटा रवी बेटा कब करोगे ये शुब काम क्या कहा अब की बेटी कामी नहीं मैंने कहा था सुनते ही आंकल खुशी से उच्छल पड़ेंगे क्यों right?, तुम्हारा क्या खिल है अच्छा होगा कि आखे़ बंदोनी से पहले बच्छों का खर बस जाए क्या बात करने से जी ए रिश्टा कैसे हो सकता है? कहां यह और कहां aam क्या जो हिरा? मेरा मतलब ए कहां यह हीरा आज तुम कहना कुछ चाहरे हो और मुझे कुछ और निकल रहा है घबराण के मारे मेरी जबान साथ ने देरी भावी जी घबराने की कोई बात नहीं है ससूर जी ससूर जी मेरा मतलब है होने वाले ससूर जी मैं जानता हूं हैसियत में आप हम से बहुत कम है सेर जी भाबी जी अब आपसे कैसे को कि मेरी मेटी इससे लफरत करती है लफरत नहीं डाडी मैं तो प्यार करती हूं रवी से कविनी येस डाडी I love him I love him डाडी जब मिया बीवी राजी तो क्या करेगा ससुर्पाजी अरे चंदर ये लीजे एक ब्रेट दे दीजे कहां गाइब हो गये थे तुमने तो मिलना जुलना ही बंद कर दिया मैं किसी उल्जेने फसावा तचुई क्या तुमेर पता है हमारे साथ क्या हुआ मेरे भाईया मेरे भाईया भी आब इस दुनिया में नहीं रहे मुझे पता है जुई क्या तुम्हे पता है और फिर भी तुम उसे मिलने नहीं आए क्या हो गया है तुम्हे चंदर तुम पहले तो ऐसे नहीं थे इंसान अच्छा बुरा नहीं होता जुई हाला तुसे अच्छा बुरा बना देते मेरी क्या मचबूरी मैं तुम बता नहीं सकता जूही, ओ जूही तुम्हें चो कुछ भी समझाना है अब भावी को समझाना वो तुमसे मिलना भी चाहती है देखो मैं तुम्हारी भावी से मिलना नहीं चाहता और नहीं आज के बाद तुम मुझे से कभी मिलने की कोशिश करना, समझी? चंदर, चंदर मेरी बात दो सुनो, चंदर! जुही, क्या हुआ? चंदर था, मुझे से मिला तक नहीं जब बुरा वक्त आता है, तो चारों तरफ से आता है भावी अपने भी परहे हो जाते हैं नहीं, चुही, पक्स, पक्स, रोते नहीं चुही, क्या बात है? तुम रो क्यों रही है? भाईया भाईया जिस रिष्टे का मैंने सिर्फ नाम सुना था आज पहली बार किसी ने पुकारा अब तेरा कोई दुख तेरा नहीं होगा बता, क्या बात है? जिस लड़के से इसका रिष्टा पक्का होने वाला था आज वो ही इसे रुला गया आज बाजार में जुही ने उसे बहुत बात करने की कोशिश की लेकिन वो बेगानों की तरह चला गया कौन है वो? क्या नाम है उसका? इस धर्ती पर जहां कहीं भी होगा उसे उठा कर मैं या ले आऊंगा उसका नाम चंदर है चंदर? कहीं यह वो लड़का तो नहीं जो होटल में काम करता है हाँ अरे उसका घर पता ठिखाना तो मुझे मालू मैं मैं अभी उसके बाबा से तुम्हारी शादी की बात करकर आता हूं यह तो बड़ी खुशी की बात है बेटा के जुही और चंदर की शादी हो जाए लेकिन उसकी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला करने का हक मुझे नहीं है क्योंके चंदर मेरा अपना बेटा नहीं है मैं जानता हूं माबा मगर उसकी जिंदगी पर आपका हक उसके असली माबाप से भी ज्यादा है और बहुत जल्द मिलेंगी मेरा दोस्त बादशाह उन्हें अच्छी तरह जानता है चंद महीने पहले वो मुझसे मिलने के लिए आया था और कह गया के चंदर एक करोड़ पती सेट का बेटा है लेकिन उसने सेट जी का नाम नहीं बताया और कहा के वो जल्दी ही आकर उसे उनसे मिलाने के लिए ले जाएगा लेकिन पता नहीं क्या हो गया बादशाह को उसके बाद लौट कर आया ही नहीं बस तभी से मैं उसकी राह देखता हूँ ताके मेरे गरीब चंदर को उसका हक मिल जाए किस का खून बहाता शिवा एक तूद पीते मासू बेगुना बच्चे का जो अपने बचाओ के लिए इतना भाग सकता था ना चिलना सकता था मुझे तो लगता हूँ के असली बेटे को हीरा ने ही गायब किया है अर अपना गया लेना देना अपने को तो अच्छा खाना अच्छे कपड़े वपड़े मिलते हैं और घूमने के लिए इतनी बड़िया गाड़ी यह बादशा कड़े मुरते हो खाड़ने के कोशिश कर रहा है खात्म कर दो इसे क्या बात है बेटे कहां खोगे थे तुम कही नहीं बाबा आपके चंदर को उसका हक मिलेगा चाहे आपका दोस्त बादशा लोटे या ना लोटे तुम्या कैसे? गड़े वे मुर्दे उखार कर जिन्दा करने और तुम्हे मुर्दा करने आया हूँ शराब फिकर आयो क्या? बादशा को तुमने जिस बच्चे को मारने की सुपारी दी थी वो सेट धन्राज का बेटा है न? कबरा गए? सेट धन्राज का बेटा मेरे पास है दिवाग खराब हो गया है तुम्हारा? सेट धन्राज का बेटा उनके पास तक पहुंच गया है वो नकली बेटा है असली बेटा उनके पास मैं पहुंचा होगा तुम बक्वास कर रहे हो ये बक्वास नहीं हकीकत फिलाल तुमारे आश और आम के दिन खतम हो चुके इसलिए पहले बता रहा हूँ अपने रहने का अंतिजाम कर लो क्योंकि बंबाई शेयर में छट ढूंटे ढूंते उमर गुजर जाती मेरी उमर गुजरने से पहले तुमारा बाप तुमें उपर तक पहुंचा देगा किसका बाप किसे कहां पहुंचाएगा ये तो वक्त की बताएगा क्यों बेटे पोटल पसंद आया ला जवाब है पिताजी खाना भी या ला जवाब बनता होगा ना सारी जिन्दगी जोपड पटी में गुजारी कभी सपने भी नहीं सोचा कि मैं इतना अमीर आदमी बन जाओंगा लेकिन इतना बड़ा कारोबार मैं संभालूंगा कैसे अरे तुम इसकी फिकर मत करो बेटे कारोबार संभालने के लिए मैं जो हूँ नहीं ससूर जी अब आप भी बुड़े हो गए आपको भी आराम मिलना चाहिए आखिर आप कब तक काम करते रहेंगे देखिए कल से आपको होटेल में आने की कोई ज़रूरत नहीं क्या बोला मैं तो वाच्मन से भी कह चुका हूँ क्या अगर आप आभी गए तो आपको अंदर नहीं आने दे देख लिए रहा तुम्हारी बेटी की साथ मंगनी होते ही कितना ख्याल लखने लगा तुम्हारा हाँ सेच जी देख रहा हो देख सेच जी आप इसको बागी का होटेल दिखाईए कि मैं अभी आता हूँ हाँ बेटे क्यों आये हो सेच जी को ये बताने कि तुम कितने धोकेवाज और नमक हराम हो सुबूत के लिए सेच जी के असली बेटे को साथ नहीं लाए कहा है वो वो मेरी हिफाज़त में हमारी हिफाज़त में भी कोई है उसकी आवाद सुने चाचा मुझे बचा लो चाचा चाचा इन लोगने मुझे बन करके रखाए चाचा मुझे बचा लो चाचा अब बताओ इधर चले या उधर मुझे मुझे हरामजादे बता मेरी मुझे का है बता नहीं शिवा नहीं अभी तो तुम सिर्फ अपनी मुझे का रोना सुन रहे हो लेकिन अगर तुमने हीरा पर हाथ उठाने की गलती की तो तुम्हे भी रोना पड़ेगा अपनी मुन्नी की लाश मर हमसे बहुत आकमिचोली खेल चुके तुम शिवा एक बात याद रखना कि इस दुनिया में हर इंसान का कोई न कोई बाप होता है और तुम्हारा बाप आ गया है क्या बात है शिवा हमें देखकर पसीना क्यों छलगाया तुम्हारे माथे पर अचानक तुम्हारे चेहरे का ये रंग क्यों ओल गया था इसलिए कि मैंने सपने में भी नी सोचा था कि कभी जिन्दगी में ये चेहरा मेरे सामने होगा इसका मतलब ये है कि औरों की तरह तुमने भी अमारी मौत की जूटी खबर सुन रखी ती आप क्या करें शिवा हमें मरने की आदत नहीं है सिर्फ जान लेने का शौक है इसलिए आज तुम्हें यहां बुलाया है सुना है कि तुम एक पेशावर कातिल हो पैसा लेकर लोगों का खून बहाते हो खून बहाने का ये गिलोना खेल खेला मैं छोड़ चुका हूँ शिवा जुर्म के दुनिया से तालोक रखने वालों की कोई कमजोरी नहीं होनी चाहिए जबके तुम्हारी है एक मासूम बच्छी चाचा अरे दे दे शिवा नहीं बिचारी मुनी को और तकली कहुंचेगा या नाकाम होना मेरी फितरत में नहीं है शिवा तुम्हे मेरा ये काम नहीं होगा घुर्म क्ण किसी का खुण करना होगा तुम उसे अच्छी तरह जानते हूँ बर्सों पहले हमारे गद्दा साथी बाच्छा की वज़ह से वह बच्चा बच्या था अब वो जवान हो गया है ये कहानी आज से कई बरस पहले शुरू होती है जब मैं हीरा और बादशाह हम तीनों ने एक साथ मिलकर चाहएगी पुलिस शिशन मेरे खिलाब चाहएगी अब जोता है चाला मारे साथ इस तरह उस बच्चे की खातिर मुझे अपनी बीवी का खून करना पड़ा और इल्जाम मैंने अपने बेटे पर लगा दिया बहुत खूब बलवन साब आज पहला आदमी देखा जिसकी कोई कमजोरी नहीं है कमजोरी कमजोर लोगों में होती है शिवा हम जैसे लोगों में नहीं खैर जो काम तुम्हें दिया गया है जितनी जल्दी कर सकते हो कराओ और अपनी मुन्नी को वापस ले जाओ हमारे दो आदमी तुमसे दूर दूर मगर तुम्हारे साथ साथ रहेंगे और हाँ शिवा मुझे किसी भी किसम की होश्यारी या चालाकी से सकत नफरत है गलती सी भी कोई ऐसी गलती मत करना जिससे तुम्हारी मुन्नी की जान पर बनाए मुझे माफ कर दीजिये मैं अपनी आउकाद भूलिया था इसलिए मैंने हीरा अंकल के साथ बत्तमीजी की लेकिन अब मैं आप लोगों की हैसिया जान चुका हूँ जब आपने शिवा जैसे आदमी की ऐसी तैसी कर दी सो मैं किस खेत की गाजर हूँ अरे गाजर नहीं मूली मूली अरे एक ही तो बात है बल्वन साहब मुझे माफ कर दीजे मुझे कोई दौलत जायदाद नहीं चाहिए अरे मुझे को उनकी बेटी भी नहीं चाहिए ये हुई ना बात यही ठेरो मैं जायदाद के काख़ाद तयार करके लाता हूँ हिलना नहीं नहीं हिलूंगा मैं बढ़ सकता हूँ थैंक यू बल्वन साहब मुझे को छोड़ दो तुम्हारा प्यादा मेरे कब्से में है गुना हो कि शत्रज में ऐसे प्यादे या तो मारने के काम आते हैं या मरने के लेकिन राजा को प्यादा ना तो शेय दे सकता है और ना ही माद अगर ये ने काम तुम नहीं कर सकते तो हम कर देते हैं यही तो मैं चाहता था भल्वन साहब कि तुम्हारे हाथों एक और खुनों जिसका चश्मदीद कवासर मैं अकिला नहीं वल्के पूरा पुलिस डिपार्टमेंट इन सब को गिरिफदार कर लो इंस्पेक्टर कुमार तुम बच्ची को लेकर आप ये सर चलो मिस्टर बलवंद यॉर अनर अरेस्ट मुनी तू ठीक है न मुनी क्यों किया तुने ऐसा बोल हरमजादे क्यों फसाया मुझे आखिर ऐसा कौन सा राज है जो तेरे चेरे पर मुस्कुराहट बनकर पहला हुआ है बोलता क्यों नहीं कमीने बता वही बताने आया हूँ आज वरसों पहले आपने भी मेरे साथ ऐसी हरकत की थी बलवंद साब इसी तरह मुझे एक खून के इल्जाम में फसाया था आपने मैंने तुझे किसके खून की बात कर रहा है तू एक मासूम भुली भाली कमजोर और लाचार औरत के खून की बात कर रहा हूँ मैं जो तुम्हारी पत्नी और मेरी माँ थी मेरा बेटा जिस लफ़ का मतलब नहीं जानते तुम उसे जबान पर भी मतला हो ऐसा मत कहें शिव शिव नहीं शिवा कल के मासूम शिव को आज का मुझरम शिवा बना दिया है तुमने तुम्हारी वज़े से मेरा बच्पन चिल्डर्न्स होम के सग्जमीन पर जाते वे गुज़रा और मेरी जवानी हाथ में चाकू लिया जुर्म के दुनिया में खो गई कितनी अजीब बात हैं लोग अपने बेटे को डॉक्टर बनाते हैं वकील इंजिनियर बनाते हैं लेकिन तुम तुम शायद दुनिया के वो पहले बाप हो जिसने अपने बेटे को एक पेशा और कातिल बना दिया बरसों पहले जो नफरत का बीच तुमने बोया था आज उसी की फसल काट रहे हो तुम अच्छा तो उस बात का बदला ले रहा है तू बेटा तू शायद ये भूल लहा है के बाप आप होता है बेटा तस जनम लेने के बाद भी बाप का पाप नहीं बन सकता बरसों पहले मैंने तेरा बश्पन बरबाद किया था ना अब बहार आकर तेरी जवानी दबाह करूँगा अब तुम बहार आओगे तो सिर्फ शम्शान जाने के लिए आओगे फांसी का फंदा तयार हो चुका है दुनिया में अब तक ऐसी कोई रसी नहीं बनी जो बल्वंद की गरदन में फेट होकर फांसी का फंदा बन सके और हाँ जो फांसी का फंदा तुने मेरे लिए तयार किया है उसे अगर बाहार आकर तेरी गरदन में नहीं फसाया तो मैं भी तेरा पाप नहीं चलो चंदर, अब तुम्हें याँ चुपके रहने की ज़रूत नहीं है मगर श्रीवा भाईया, काले जा रहा है मुझे इस वक्त तक मेरे बाप को फांसी लग चुकी होगी आज मेरे साथ साथ, तुम्हारी जिन्दगी का भी बहुत बड़ा दिन है चंदर आज मैं तुम्हें तुम्हारे माबाप से मिलवाना चाहता हूँ क्या, मेरी माबाप से? हाँ चंदर जिए जिए शिए चंदर आओ चंदर, मुझे तो यरकीन भी नियाता कि सेठ इठानी मेरे माबाप है, मैं आपका शुकुरिया कैसे अदा करूँ आओ शिवा आओ, तुम्हारे लिए खुश खबरी है, मैंने अपने दोस्त बलवंद को फांसी के फंदे से बचा लिया है बलवंद ने मुझे बताया कि तुम उसके बेटे हूँ, जान के बहुत अच्छा लगा, मैंने उस सिकार कि तुम्हारे बेटे को मैं तुम तक पहुंचा दूँगा, अब तुम चंदर को लाए उसके माबाप से मिलवाने के लिए, वो माबाप इस वक्त बलवंद के कबसे मे फैक्टरी में, धन्दे की मजबूरी है, आज इसे इसके माबाप से मिलने से तू तो क्या, तुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती, अगर तुने जरा से भी चला की दिखाई, तो मेरे एक इशारे पर, तेरी बेटी की खोबड़िया उड़ जाएगी, तेक उदर, अगी, आखी, और कशinky अगैज भुगुगुगुगुद को जासिति, लोल मेरे पूर्वीच थाद्धोर 다음에 से शुला नयद्धोर से लेटव सवर्लागुगुगुग utilizz. नट गूट गूट कर दो, कर दो? कर दो, कर दो कर दो, कर दो अजयन गूगू झाल झाल घ्यांब और झाल शिवा, शिवा ये क्या चक्कर है, सुना ये चंदर मेरा अपना हूँ हाँ सेड़ जी, मैं आपको सब कुछ बता दूगा, पहले मैं आप लोगों को चाचा, चाचा मुझे बचाओ, चाचा, चाचा, मुझे बचाओ, चाचा बहुत हो गया तुमारा खेल तमाशा शिवा, अब एक भी गलब कदम उठाया, तो मैं इन सब के चीथड़े उड़ा दूगा मैंने कहा था ना कि आज तक कोई ऐसी रसी ही नहीं बनी, जो बल्वन की गर्दन में फिट होकर फासी का फंदा बन सके तू मेरी मौत का जशन मनाने वाला था ना, जशन तो अब मैं मनाऊंगा, तेरी मौत का और आज उस कहानी को भी खत्म कर देंगे, जो बरसों पहले हमने शुरू की थी, यह लो सेड़ जी, मिल लो अपने असली बेटे से, जाओ बेटा, अपने माबाप के गले मिलकर दुआसू बहा लू जाओ चंदर आँ बेटे, आँ अपनी मा के गले लग जाओ पिता जी चंदर रुक जो यही है, यही है वो कौन भाबी, तेरे भाईया का कातिल यह कह रही हूँ भाबी, यह तो चंदर है मैं ठीक कह रही हूँ जूही, मेरी आखे यह मनूस चहरा कभी रही भूल सकती एज़ा मत कहो बेन हमरा बेटे कातिल नहीं हो सकता, दरूर, दरूर तो में कर खलत शैमी हुई है लेकिन यह सचनी की सत्य प्रकाश बजागा कातल, मैंने किया हमारी कुश्यों में आग लगाने वाला प्रादी तुह है छोड़ दीजे मुझे, मैं कहती हो छोड़ दीजे मुझे मैं इस कातिल को जितना नहीं चोड़ूगी तेजू छोड़ दो इसे भाई हीरा, यहां तो एक काानी में दूसरी काानी मिल गई तेजू इसे पिस्तॉल दे दो, अभी अपना बदला खुद ले लेगी नहीं नहीं भाभी आपका प्रादी चंदर नहीं है तुम यह कैसे कह सकते हो इसलिए कि वो खून चंदर नहीं मैंने किया है भी यह नहीं हो सकता परिष्टों के हाथों से आप जिसे परिष्टा समझती वो इनसान कहलाने के लाइक भी नहीं है आप ने आज तक मेरा असली रूप नहीं देखा मैंने इस सत्य प्रकाश जिसे इमांदार इनसान को मौत की खाट उतारा है यह नहीं हो सकता यह हरकेस नहीं हो सकता आज तक मुझ में सच कहने की हिम्मत नहीं थी और आज तुम में सच सुनने की हिम्मत नहीं है सच तो यही है भावी कि मैंने तुम्हारे पती को मारा है इन हातों से इन हातों से भावी क्यूभा रहा उन्हें आखिर तुमारी क्या दुश्मारी थी उन्से दुश्मनी मैं तु उन्हें जानता तक नहीं THा प्र क्यो जार दिया तुमने मेरा सहाथ चंद रुपियों के खाठ İşte मैंने कभी सोचा भी नी था कि जिन लोगों की मैं जान ले लेता हूँ उनके घरवालों पर क्या पीती है लेकिन पहली बार तब पता चला जब मुझे बाबा को मानने कीमत दी गई बस वहीं आकर मेरे जुर्मों की गाड़ी इंसानियत की चटान से ठकरा गई और उसके बाद मेरी जिन्दगी में दो दुश्मन रहे गए एक चाकू और दूसरे वो लोग जो गरीबों के हाथों में चंद नोटों के तुपड़े रखकर गरीबों काई खून करवाते हैं और वो लोग ये हैं ये हीरा और मेरा अपना बाब बल्वन और जब तक इन जैसे लोग जिन्दा है मुझ जैसे शेवा पैदा होते रहेंगे होते रहेंगे भावी इतना क्या सोच रही हो उटाओ पिस्टॉला और मिटा दू इसे जिस ने तुभारी मांग के सिंदूर को म ये लो शिवा चला बेटे गोली चला रुख क्यों गया मैं बताता हूँ बेटे के गोली कैसे चलाई जाती है बल्वन्त अंकल इससे तो उसके बदन में सिर्फ छे सुराख होंगे और इससे छे सो छतीस ये लीजे और भून डालिया स्साले को रॉड आइडिया मी मैं साफ राइबो फम यूसे नहीं चलेगी बल्लू मैं साफ राइबो ममी सासूर जी अरे क्या कर रहे हो भीठा वो क्या है कि पिस्टोल को मिल गई है इसे चलाते कैसे है अरे पिस्तॉल को तो सीरा कर लो, ऐसे, आप चलाओ बेटा ऐसे ही ये शुपक्ताव आप ही कीशी बड़े शुपक्ते झाल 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 यह तो खाली है लेकिन यह तो भड़ा हुआ है याँ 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 करें करें बल्वा!! आजाए करें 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 मान शिवा, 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 शिवा शिवा, शिवा, शिवा नहीं पारो नहीं एक नएक दिन तो ये अनजाम होना था बस खुशी इस बात किये कि उपर जाकर मैं अपनी माह से कैसे कूँगा कि तेरे अपरादिक को उसके किये की सजा दे दी तेरे बेटे ने भावी, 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 सबसे बड़ा गुनेगार मैं आपका हूँ अगर आपने मुझे सच मुछ माफ कर दिया तो मेरी आखरी खुआइश दरूर पूरी कर देना भावी बोलो शिवा भावी, बोलो मरने के बाद मेरी आखी मुन्नी को दे देना शिवा भावी इनाखो ने हमेशा बुराई के शिवा और कुछ नहीं देखा मैं चाहता हूँ इनाखो से मुन्नी दुनिया की हर अच्छा ही देख सके कर सलीम, सलीम मेरे यार हाँ शिवा हाद उटागर दुआ मांग, दुआ मांग मेरे यार ताके मैं हरसानी से मर सकूँ या बगवाद बगवाद शिवा या अल्लाः ने याद ये खांग ये खोस। ये ये वाद ये ये बगवाद ये ये वी का ताके ये वाद झाल झाल